बड़ी खबरें लगातार आपको बताएंगे। पहली बड़ी खबर, 3.5 घंटे बाद इतिहास रचने वाला है। chandrayaan-3 की लॉन्चिंग की गिनती शुरू हो चुकी है और काउंटडाउन शुरू हो चुका है। इंतजार कर रहे हैं लोग, जोश बहुत हाई है। श्रीहरिकोटा का माहौल भी आपको बताएंगे। ये वक्त है 2:35 जब लॉन्चिंग होगी श्रीहरिकोटा में। लॉन्चिंग की तैयारियां पूरी कर ली गई हैं।
तो देखिए, 3.5 घंटे बाद इतिहास रचेगा भारत और हम सब उस ऐतिहासिक लम्हे के गवाह बनने जा रहे हैं। chandrayaan-3 भारत का महामिशन इसे कहा जा रहा है। चांद पर भारत का तीसरा मिशन। ये देखिए एक एक डिटेल आपके सामने। इसे तैयार करने में 4 साल का लंबा वक्त लगा। 14 जुलाई को 2:35 पर, यानी आज दोपहर 2:35 पर इसकी लॉन्चिंग होने जा रही है आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से, जहां पर भी tv9 bharatvarsh की टीम इस वक्त मौजूद है। पीयूष पांडे वहां से एक एक जानकारी दे रहे हैं। LVM3 rocket chandrayaan-3 को लेकर जाएगा। 23 से 24 अगस्त को चांद पर लैंडिंग होगी। सॉफ्ट लैंडिंग करना हम सब ये जानते हैं कि बड़ी चुनौती होती है, बहुत बड़ा चैलेंज होता है। चंद्रयान 2 के दौरान भी हमने देखा। और चांद के दक्षिणी हिस्से पर यह chandrayaan-3 लैंड करेगा और चांद पर लैंडिंग करने वाला चौथा देश तो होगा भारत, लेकिन साउथ पोल पर लैंड करने वाला दुनिया का पहला मुल्क बन जाएगा। और यह अपने आप में कितनी बड़ी बात है, इससे जुड़ी जो अहम जानकारी है वो भी हम आपको आगे देंगे। ये देखिए स्टूडियो में हमने किस तरह के इंतजाम किए हैं ताकि बिल्कुल श्रीहरिकोटा वाला फील आप महसूस कर सकें।
बिल्कुल, आप हाईटेक स्टूडियो में देख सकते हैं किसी इसी तरह से रॉकेट उड़ने वाला है और वो स्पेसक्राफ्ट लेकर जाएगा स्पेस में। आपको बताते हैं साउथ पोल के बारे में। चांद के दक्षिणी हिस्से को छुएगा ये chandrayaan-3। चांद के दक्षिणी हिस्से में उतरेगा chandrayaan-3 और फिर पूरा रिसर्च किया जाएगा। दक्षिणी हिस्से पर उतरने वाला पहला देश होगा भारत। तो ये हमारे हिस्से है, इतिहास के पन्नों में ये दर्ज होगा। दक्षिणी छोर का ज्यादातर हिस्सा अंधेरे में रहता है। अंधेरे की वजह से पानी मिलने की उम्मीद बढ़ गई है। दक्षिणी छोर के गड्ढे बेहद ठंडे हैं। सोलर सिस्टम के पुराने जीवाश्म मिल सकते हैं यहां पर। दक्षिणी छोर पर सूर्य की किरणें सीधी नहीं पड़ती हैं, इसलिए यहां अंधेरा ज्यादा है। दक्षिणी छोर का तापमान बहुत कम होता है। तो साउथ पोल को जाएगा chandrayaan-3 और इसी के बारे में हम आप तक रिसर्च पहुंचा रहे हैं।
तो देखिए साउथ पोल, इसके बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। चांद का साउथ पोल जिसका जिक्र बार बार हो रहा है, यह किस तरह का है, यह दिखता कैसा है, यह भी हम जानने की कोशिश करते हैं। और साउथ पोल में लैंडिंग करने वाला दुनिया का पहला मुल्क हिंदुस्तान बनने जा रहा है, क्योंकि इससे पहले रूस हो, चीन हो, अमेरिका हो, ये तमाम देश चांद की सतह पर पहुंचे तो हैं लेकिन साउथ पोल पर नहीं गए हैं। इस लिहाज से भी ये मिशन बहुत ज्यादा अहम हो जाता है।